रूप करते हैं शोबिस की रंगरंग दुनिया का आपको बताते हैं साबिक भारती करेक्टर के स्यासदान नुजूद सिंग सिदू की एहलिया ने स्टीज टू इन्वेस्टिफ कैंसर की तश्कीज के बाद ट्विटर के जर्ये जेल में कैद शोगर के लिए जजबाती बेगाम चारी कर दिया सिदू की एहलिया नुजूद कोहर ने टूटर अकाउंट से अपने जजबात से भरी अपनी टूट में अपने शोगर को मैंशन करते हुए लिखा कि वो जेल में एक नाकरदा जुन की सजा काट रहे हैं जो भी मुलवस हैं माफ कर दें इन्होंने लिखा मैं बाहर आपका इंतजार में हर रोज आप से ज़्यादा मुसीबत बरदाश कर रही हूँ हमेशा की तरह कोशिश करती हूँ आपकी तकलीफों को दूर कर सको आप से कहती हूँ अपनी तकलीफे मुझे बांड दे नुजूद कोहर ने लिखा कि अब छोटी सी बहतरी आना शुरू हुई थी लेकिन मुझे मालूम था कि ये खलत हो रहा है मैं आपका इंतजार करती रही और देखती रही आपके साथ इंसाफ नहीं किया जा रहा बार बार नाइंसाफी हो रही है बॉलिवूर्ड डांसर अदकार राकिसामत ने आदिल दरानी से शादी के बाद पहले रमजान के लिए अल्ला से दुआ की है कुछ रोज कब राकिसामत ने रमजान मुबारिक में रोजे रखने का इलान किया था और कहा था कि उम्रा के दस्तवीज तियार करवा रही हूँ ताके रमजान में सादत हासिल हो सके रमाबर्स के अगाज में राकिस सावन ने इसलाम कबूल करने का दावा किया था और फिर अपने दोस्त आदिल दरानी से शादी की थी ताहम अब दोनों में अलैदगी हो गई है अब रम्जान के अगाज में राकिस सावन ने इंस्टाग्राम पोस्ट की जिसमें लिखा या ला ये मेरे पहले रम्जान है मेरी मदद फरमा मैं नहीं जानती रोजे कैसे रिखे जाते हैं मैं अकेली हूँ मेरी मदद फरमा पाकिस्तानी गुलुकार अली जफर ने माहे रम्जान शुरू होते ही मशूर नात फासलों को तकल्फ है हमसे अगर पढ़कर अपने मदूहों को रम्जानों मुवारिक का तोफा पेश कर दिया समाजी राबतों की वेबसाइट ट्वीटर पर गुलुकार अली जफर ने अपनी एक वीडियो पोस्ट की है जिसमें इनकी मशूर नात फासलों को तकल्फ है हमसे अगर पढ़ते हुए देखा जा सकता है पोस्ट में इनका कहना है कि अस्सलाम अलेकुम दोस्तों माहे रम्जान रोजे रखने के साथ अपने दिमाग जिस्म और रू का साफ करने का मुकदस महीना है गुलुकार ने लिखा कि मैं आजजी से आपके साथ पासलों को तकल्फ नात शेयर कर रहा हूँ ये एक ऐसी नात है जो सिर्फ पुरानी यादे ताजा करती है बलके मक्का और मदीना की सेर के रूहानी हुस्त को भी ब्यान करती है